Hello everyone, welcome to our YouTube channel Banker Couple. आज इस वीडियो में कुछ अलग देखेंगे, things to keep in mind before preparing for banking exams. आप में से कई सारे एस्पायरेंट्स जो हैं वो बस बैंकिंग एग्जाम की तैयारी करना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन उसकी तैयारी करने के पहले क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए वो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। कुछ पॉइंट्स जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो एकदम ग्रेजुएट हुए हैं या जो अभी ग्रेजुएट होने वाले हैं और जिन्हें माइंड में ऐसा लगता है कि हाँ अब हमें बैंकिंग एग्जाम की तैयारी करनी है। कई बार आप लोग मैसेज भी करते हैं तो आपको हर चीज़ क्लियर पता होनी चाहिए। या बैंकिंग एग्जाम से नहीं, किसी भी एग्जाम की जब आप तैयारी करेंगे तो आपको पता होना चाहिए कि कौन सी चीज़ें हमें माइंड में रखनी है या क्या उस जॉब के बारे में। ये सारी चीज़ें मैं आपको आज बैंकिंग एग्जाम के बारे में बताऊंगी। तो फर्स्ट पॉइंट है अंडरस्टैंड the job profile. आपको पता होना चाहिए कि आप अगर बैंकिंग एग्जाम की I B P S P O, I B P S clerk, S B I P O, S B I clerk in job की तैयारी करना शुरू कर रहे हैं तो उस जॉब में अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो वहां पर आपको क्या काम करना पड़ेगा, ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि क्या क्या रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज एक पीओ की क्या होती है, क्लर्क की क्या होती है, आफ्टर प्रमोशंस आपको कैसा कैसा काम करना पड़ता है। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि जब आप ज्वाइन कर लेंगे, मान लीजिए अगर आपका सिलेक्शन हो गया और आपने ज्वाइन करा और फिर आपको उस जॉब में इंटरेस्ट नहीं आया तो फिर क्या, फिर आप पीछे नहीं जा सकते। इसीलिए अब बहुत सारी यूट्यूब वीडियोस डले हैं, मैंने भी कई बार जॉब प्रोफाइल के वीडियोस डाले। आप अलग अलग जगह से पहले सर्च करें कि एग्जैक्टली बैंक में क्या काम होता है। अगर कोई आपकी फैमिली में नोन पर्सन है जो बैंक में जॉब करता है तो उनसे पूछें कि आपको क्या काम करना होता है। ये सारी चीजें जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। अगर आपको लग रहा है कि हाँ ये प्रोफाइल आपके लिए सुटेबल है तो आप इस जॉब की तैयारी करें। सेकंड, जो आपको जानना बहुत ज्यादा जरूरी है कि बैंकिंग जॉब्स ट्रांसफरेबल होती है। कई लोगों को अभी तक ये बात पता नहीं है कि बैंकिंग की जॉब जो है ट्रांसफरेबल होती है और आपका जो ट्रांसफर है, अगर आप पीओ की पोस्ट पे सिलेक्ट होते हैं तो आपको ऑल इंडिया, पैन इंडिया कहीं भी पोस्टिंग मिल सकती है, फिर चाहे वो नॉर्थ, साउथ, ईस्ट, वेस्ट कहीं भी हो सकती है। नॉर्थ ईस्ट में पोस्टिंग दे सकते हैं आपको, हिमाचल में पोस्टिंग दे सकते हैं, आपको कहीं भी पोस्टिंग दे सकते हैं। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए कि आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं अगर वहां पर आपका सिलेक्शन होता है तो आप प्रिपेयर्ड रहें पहले से। ऐसा नहीं कि जब पूरा सिलेक्शन हो गया उसके बाद सोच रहे हैं कि अब हमें कहाँ पोस्टिंग मिलेगी। जैसे अभी जब से रिजल्ट आया है सारे बच्चे बस एक ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि हमें पोस्टिंग कहाँ मिलेगी। तो जब आपने पहले से सोच रखा था कि आपको इस जॉब में जाना है तो आप इस चीज से क्यों डर रहे हैं कि आपको कहाँ पोस्टिंग मिलेगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको जानना जरूरी है कि ये एक ट्रांसफरेबल जॉब है। क्लरिकल पोस्ट में भी जिस भी स्टेट से आप फिल करेंगे उस पूरी स्टेट में आपको कहीं भी पोस्टिंग मिल सकती है। ऐसा कहीं भी नहीं लिखा कि आपको अपनी होम डिस्ट्रिक्ट या होम टाउन में ही पोस्टिंग मिलेगी। तो ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी चीज, अगर आप किसी पोस्ट की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि किस किस जगह उस बैंक के ऑफिसेस हैं या कहाँ कहाँ पर आपको पोस्टिंग मिल सकती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप स्पेशलिस्ट ऑफिसर की पोस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं I B P S S O के लिए, तो I B P S S O में अगर आप I T में करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि I T वालों को कहाँ कहाँ पोस्टिंग मिलती है या राजभाषा अधिकारी को कहाँ कहाँ पोस्टिंग मिलती है, या अगर आप मार्केटिंग के लिए करते हैं तो आपको कहाँ कहाँ पोस्टिंग मिलती है। आपको ये सारी चीजें माइंड में पहले से क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि स्पेशली जो I B P S S O वाली पोस्ट होती है उनको हर जगह पोस्टिंग नहीं मिलती, उनको ब्रांचेस में पोस्टिंग नहीं मिलती है। बहुत सारे स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स को उन्हें regional office, zonal office, head office में ही पोस्टिंग मिलती है। तो आपको पता होना चाहिए कि इस बैंक का head office, zonal office, regional office किस किस सिटी में है और ये हमारे घर से पास है भी या नहीं है। नहीं तो आपको पूरी लाइफ आपके होम टाउन के आसपास भी पोस्टिंग नहीं मिलेगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको माइंड में क्लियर होना चाहिए इस एग्जाम की तैयारी करने से पहले। अगला पॉइंट कि एग्जाम पैटर्न और सिलेबस क्या होता है बैंकिंग एग्जाम्स का। बहुत सारे लोगों को लगता है कि बैंकिंग एग्जाम से ये तो बहुत ईजी होती है, हर कोई माइंड में यही सोचता है। लोगों को लगता है यू पी एस सी डिफिकल्ट है, स्टेट पी एस सी डिफिकल्ट है, लेकिन बैंक के एग्जाम्स क्या है, ये तो बहुत ईजी होती है, ये हर किसी के माइंड में होता है। तो इसीलिए आपको पता होना चाहिए कि इस एग्जाम का पैटर्न क्या होता है, किस तरीके से यहाँ पर पिछले ईयर्स में देखें तो कट ऑफ्स क्या जाती है, सिलेबस क्या होता है, क्या क्या सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने हैं, अगर वो सब्जेक्ट्स आ रहे हैं तो वो सब्जेक्ट्स आपके स्ट्रॉन्ग है भी या नहीं है, क्योंकि इसमें मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश ये बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स होते हैं और ये पूरे लॉजिक बेस्ड होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि क्या पैटर्न है, क्या सिलेबस है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक और चीज़ की आपको ये भी पता होना चाहिए कि इंग्लिश एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है बैंकिंग एग्जाम्स में। तो अगर आपकी इंग्लिश वीक है तो क्या आपको इस एग्जाम की तैयारी के डायरेक्शन में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दूसरा कि एक और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि माइंड में ये बिल्कुल क्लियर कर लें कि ये एग्जाम इतना आसान नहीं है जितना आपको दूर से लगता है। इस एग्जाम में कंपटीशन भी है, कंपटीशन से आपको नहीं डरना है, लेकिन इस एग्जाम के लिए आपको स्पीड और एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा रखनी है अदर एग्जाम्स के कंपैरिजन में, और प्रैक्टिस जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा करनी होगी अगर आप बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं और बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो ये एग्जाम क्रैक करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। और प्रैक्टिस करने के लिए आप मॉक टेस्ट लगा सकते हैं, बहुत सारे मॉक टेस्ट के सोर्सेस अवेलेबल होते हैं। टेक्स्ट बुक के मॉक टेस्ट अगर आप बिगनर लेवल से स्टार्ट करेंगे तो वो काफ़ी मतलब उनका जो लेवल बिगनर के लिए होता है, एकदम हाई लेवल के नहीं रहते। और अभी Ram Navami Utsav का ऑफर चल रहा है जो सिर्फ आज रात तक वैलिड है। इसमें आपको Pass Pro सिर्फ और सिर्फ थ्री फिफ्टी वन रुपीज में मिलेगा, जो बहुत स्मॉल अमाउंट है। और अगर आप हमारा coupon code B R C ten लगाएंगे तो आपको एडिशनल ट्वेल्व परसेंट ऑफ मिलेगा। तो आप इसके जो टेक्स्ट बुक के मॉक टेस्ट है उसका एक फ्री मॉक टेस्ट लगा के भी देखिए, और अगर आपको अच्छा लग रहा है तो उसको ज़रूर परचेज करें। ये इतनी कम प्राइस में हमेशा अवेलेबल नहीं रहता, ये ऑफर सिर्फ आज रात तक के लिए वैलिड है।
अब नेक्स्ट पॉइंट जो आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो माइंड में रखना है कि आप कहाँ से तैयारी कर रहे हैं। आपको जो सोर्सेस है वो बहुत अलग अलग जगह से तैयारी नहीं करनी। जैसे कुछ लोग होते हैं जो दस तरह के सोर्सेस यूज करते हैं किसी भी एग्जाम की तैयारी करने के लिए। आपको पता होना चाहिए कि आपको किस टीचर का समझ आ रहा है। आप अलग अलग जगह से पहले देखें, उनके फ्री वीडियोस डले होते हैं यूट्यूब पे, वहां पर जाकर आप देखें कि आपको कौन से टीचर के कंसेप्ट जो है वो ज्यादा अच्छे से समझ आ रहे हैं। उसके बाद कंसेप्ट सिर्फ एक ही टीचर के देखें, ऐसा नहीं कि आप मल्टीपल दो चार अलग अलग, जैसे क्वांट की बात हो गई या रीजनिंग की हो गई, एक टॉपिक हो गया सिलॉक्स, आप अलग अलग फैकल्टी से समझ रहे हैं, हर किसी का पढ़ाने का तरीका अलग होता है। अब आप कंफ्यूज हो जाएंगे, तो आपको पता होना चाहिए कि आपको कहाँ से पढ़ना है। क्योंकि कई बार क्या होता है, जब आपके माइंड में क्लैरिटी नहीं होती ना कि आपको किस सोर्सेस से तैयारी करनी है, तो आप अपना टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट कर देते हैं और जो एग्जाम आप छः महीने में क्लियर कर सकते हैं उसमें आप दो तीन साल लगा देते हैं, सिर्फ इसीलिए क्योंकि आपको पता ही नहीं होता कि आपको पढ़ना कहाँ से। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको एग्जाम की तैयारी करने से पहले पता होनी चाहिए। और लास्ट पॉइंट जो आपको बहुत अच्छे से पता कर लेना है कि आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उस पोस्ट में ज्वाइन करने के बाद आपका वर्क लाइफ बैलेंस कैसा रहेगा, क्या आपको अपनी फैमिली के लिए टाइम मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा, या आप पूरे टाइम उस जॉब में ही लगे रहेंगे, ये आपको पता होना चाहिए। अगर हाँ आप बहुत करियर ओरिएंटेड है तो आपको उस टाइप की जॉब चूज करनी है। अगर आपको लगता है कि आपको फैमिली को भी टाइम देना है, आपको छुट्टियां भी चाहिए, आपको अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना है, तो आपको ऐसी जॉब की तैयारी करनी है जो अच्छा वर्क लाइफ बैलेंस प्रोवाइड करती हो। तो ये भी एक चीज़ होती है जो आपको किसी एग्जाम की तैयारी करने से पहले ही अपने माइंड में रखनी है, उसके बाद आपको उस एग्जाम की तैयारी शुरू करनी है। तो ये कुछ पॉइंट्स है जो मुझे लगे कि बहुत इंपॉर्टेंट है न्यू एस्पायरेंट्स के लिए, जो अभी ग्रेजुएट होना चाह मतलब जो ग्रेजुएट हो गए हैं या जो अभी ग्रेजुएट होने वाले हैं नेक्स्ट ईयर और जिन्होंने माइंड में सोच लिया है कि हमें बैंकिंग एग्जाम की तैयारी करनी है, तो ये सारे पॉइंट्स आप माइंड में ध्यान रखें, उसके बाद ही डिसाइड करें कि आपको तैयारी करनी है या नहीं करनी है। Thank you so much for watching this video and don't forget to like, share and subscribe our YouTube channel.